है ना? ठीक। प्रदेश अध्यक्ष Kumari Selja मौजूद है हमारे पास। मैम, बजट आया, किस तरीके से बजट देखते हैं? हरियाणा के लोगों को काफी उम्मीद थी बजट से, पर निराशा कहीं ना कहीं हाथ लगती हुई सामने आई है।
कोई उम्मीद इनसे है ही नहीं। पहले भी पूछा गया और मैंने कहा कि बिल्कुल हम इनसे उम्मीद नहीं करते, क्योंकि इनका जो इतिहास रहा है, हरियाणा को आप बताइए कि क्या दिया है, कितने प्रोजेक्ट दिए हैं, छह सात साल हो रहे हैं, आपने हरियाणा को कोई सौगात दी है? सौगात दी है तो केवल इस तरह का तीन काले कानून बनाकर जिसके खिलाफ आज सारा देश किसान मजदूर बैठा है, ये सौगात है। कौन सा प्रोजेक्ट दिया है आपने? किस मुंह से ये लोग लोगों के बीच में जा सकते हैं? बजट तो जीरो बजट आप समझ लीजिए हरियाणा के लिए, कुछ नहीं मिल पाया है। सब निराश हैं। किसान मजदूर जो बैठा है आज के दिन अपना घर बार छोड़कर इतनी ठंड में बैठा है, उसके साथ आप क्या अत्याचार कर रहे हैं? आपके लोग बीच में घुस घुस कर मार पिटाई निर्मम निर्ममता से कर रहे हैं। तो ये सौगात दे रहे हैं क्या आप? बजट की क्या लिपापोती दिखाना चाहते हैं?
अब हम जिस तरीके से बात करें, बजट में किसान सेंस लगा दिया है, लोगों को और ज़्यादा कहीं ना कहीं बाहर पड़ेगा, पेट्रोल डीजल के दाम दोबारा से बढ़ते हुए नजर आए।
कि इसकी सेस की क्या जरूरत थी? आप दिखा रहे हो, केवल दिखावा कर रहे हो कि सेस लगाकर पेट्रोल डीजल पर कि ये हम फार्मिंग कम्युनिटी को देंगे। पहले किसने रोका था आपको कुछ देने के लिए? क्यों नहीं दिया आपने आज तक? अब कोरोना के समय में सारे देश को अगर आगे बढ़ाया है तो हमारे कृषि क्षेत्र ने, किसान मजदूर ने आगे बढ़ाया, बाकी तो आपकी सारी अर्थव्यवस्था बिल्कुल ठप बैठी थी। उसके बावजूद आपने किसानों को सौगात दी है ये तीन काले कानून बनाकर केवल अपने कुछ साथियों को, उनको और धनाढ्य बनाने के लिए, उनका फायदा करने के लिए। तो ये इस तरह की सोच वाली सरकार देश के प्रति जो जवाबदेही होती है, अपनी जिम्मेवारी को नहीं समझती है और एक जगह जाकर बैठ गए हैं, इन्हें बहुमत मिला, अब ये सोचते हैं कि ये तानाशाही से कुछ भी करेंगे। तो ये तो देश कैसे, अब ऐसी स्थिति जो आज के दिन पैदा हुई है, मुझे आप बताइए, क्या इतिहास में कभी हुआ है? इतिहास में कभी ऐसा हुआ हो? या तो आंदोलन था हमारी आजादी का और या आंदोलन आज है, और इसके लिए सीधी तरह से भारतीय जनता पार्टी जिम्मेवार है। सीधी तरह से देश को जवाब दीजिए आप, देश के किसान मजदूर को जवाब दीजिए।
मैम, जिस तरीके से बात करें, प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की बात करें या फिर बीजेपी सांसदों की बात करें, वो कह रहे हैं कि इस बार स्वास्थ्य को लेकर ये अहम बजट है, काफी ज्यादा पैसा कहीं ना कहीं स्वास्थ्य को देखते हुए देते हुए नजर आई।
देखो, स्वास्थ्य को तो देना ही था, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर ये सब ये सारी चीजें हैं। स्वास्थ्य कोरोना के रहते ये तो एक बहुत बड़ा मुद्दा था और वो तो करना ही है। बल्कि पिछले साल से अगर आपने पहले तैयारियां की होती जब कोरोना का डर था तब आपने तैयार, पर उस बात को आप भूल जाइए। तो स्वास्थ्य एक चीज है, लेकिन बाकी का देश भी तो है, हमारे कृषि कानून भी तो हैं, उनको भी आप देख लीजिए, वो भी करिए।
कृषि कानून की बात करें मैम, पिछले काफ़ी लंबे समय से अलग अलग बॉर्डरों पर किसान बैठे हैं और अब जो बॉर्डर है, गाजीपुर की बात करें, टीकरी बॉर्डर की बात करें तो छावनी में तब्दील किया, बारह लेयर की सिक्योरिटी ऐसा तो बॉर्डर पर देखने को मिलता है और टीकरी में तो रोड खोद के वहाँ पर किले गाड़ दिए कि किसान अपने ट्रैक्टर को लेकर किसान वहाँ से कूच ना करे, तो किस तरीके से देखते हैं?
आप क्या क्यों इस तरह की बात करते हैं? मुझे बता दीजिए कि किसानों ने दो महीना इतनी शांति से अपना आंदोलन रखा, एक भी इतने बड़े आंदोलन में एक भी कोई ऐसी घटना हुई हो जिस पर कोई उंगली उठा सके, ऐसा हुआ नहीं। ट्रैक्टर रैली दिल्ली में की, उसके लिए किसानों ने पहले ही कहा था, पहले कहकर उन्होंने किसान रैली की, कोई एक दिन चढ़ावा नहीं किया, किसी ने चढ़ावा नहीं किया। ये यहाँ की सरकार का फेलियर था, केंद्र सरकार का फेलियर कि आपने किसानों को सही रास्ता नहीं दिखाया, टाइम से बंदोबस्त नहीं किया, उनके साथ बातचीत करके रूट्स कहीं बीच में आप रूट बदल रहे हैं, कुछ कर रहे हैं। आप किसानों को क्यों दोषी ठहराते हैं? आप अपने फेलियर को पहले नापिए कि क्या है। और आज के दिन जो आप कर रहे हैं ये दुनिया देखेगी, ये इतिहास में लिखा जाएगा कि ऐसी सरकार आई थी दिल्ली पर, दिल्ली में ऐसी सरकार आई थी, ये भारतीय जनता पार्टी की, जिसने हमारे देश के कैपिटल के साथ ऐसा किया, हमारे किसान मजदूर के साथ ऐसा किया। अपने ही घर में, अपने देश में आप अपने नागरिकों को, एक अन्नदाता मजदूर को, आप उनको देश का दुश्मन मान रहे हैं, आप ऐसे बैरिकेडिंग कर रहे हैं। ऐसे नहीं हो सकता। ये कभी दुनिया में नहीं देखा गया है कि आप चंद लोग क्या अपने आप को एक किला बनाकर दिल्ली में बैठेंगे, एक किले में बैठेंगे और फिर सारा देश कहाँ जाएगा? ये कैसी सोच है इन लोगों की, भारतीय जनता पार्टी की। अपने लोगों को अपना दुश्मन मानते हैं, सिर्फ जिद करके कि हमने ये तीन काले कानून जो बनाए इनको हमने वापस नहीं करना, बस।
हम जिस तरीके से बात करें, प्रदेश सरकार की बात करें, पिछले काफ़ी दिनों से जो इंटरनेट सेवा है पिछले सा, सात जिलों में वो पूरी तरीके से बंद है, लोगों में काफ़ी ज़्यादा रोष देखा जा रहा है, सत्रह जिलों में, माफ़ कीजिएगा।
सत्रह जिलों में
तो जिस तरीके से देखते हैं युवा हैं वो ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं, वो भी कहीं ना कहीं परेशान है, बेरोजगार जो युवा हैं वो भी साफ तौर पर सरकार को कोसने में लगे हुए हैं, तो किस तरीके से देखते हैं प्रदेश सरकार?
जी, जैसे तो कि ये आंदोलन काफी नहीं था, ये आंदोलन काफी नहीं था, आपने ऊपर से ये कर दिया है, <laughs> पूरे स्टेट को, पूरे राज्य को आपने ठप कर दिया, ना कोई काम काज, ना सरकारी कार्य आप कैसे करेंगे। आप तो बहुत गर्व करते थे ना कि आपकी ऑनलाइन सर्विसेज होती हैं, सब कुछ करते हैं, अब कैसे आप नागरिकों को जवाब देंगे, बच्चों को क्या जवाब देंगे? आप कहते हैं ऑनलाइन पढ़ाई करिए, एग्जाम्स आ रहे हैं, इम्तिहान आ रहे हैं, बच्चों का भविष्य अधर में है, उनको समझ नहीं आ रहा क्या होगा, कब तक होगा, क्यों होगा, और आप ये नहीं बता पा रहे कि ये किया क्यों जा रहा है, हर रोज बढ़ाए जा रहे हैं, क्यों किया जा रहा है, आपको किस बात का डर है, क्यों आप भय से सरकार चला रहे हैं, भय से आप खुद डरे बैठे हैं अपने नागरिकों से, अपने लोगों से जिन्होंने आपको अपना प्रतिनिधि बनाया, आप उनसे डर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपने कुछ गलत कार्य किया होगा।
अपने गलत कार्य को सुधारिए, तीनों काले कानून वापस करिए, केंद्र सरकार से बोलिए।
मैम, जिस तरीके से देश के प्रधानमंत्री आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के मीटिंग में ये कहते हैं कि एक फ़ोन कॉल की, की देरी है, ये आंदोलन खत्म हो जाएगा, और एक तरफ अभी तक कोई वार्ता नहीं है, किसानों में रोष देखा जा रहा है, ये किस इस बात को किस तरीके?
ये तो मैं समझती हूँ कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने बहुत अच्छी बात कही है कि एक फ़ोन कॉल की दूरी है, तो वो फ़ोन कॉल अगर माननीय प्रधानमंत्री जी खुद कर लेते एक फ़ोन कॉल, तो ये सारा कुछ खत्म हो जाता है। एक फ़ोन कॉल करके कह देते कि ये तीनों काले कानून मैं खत्म करने जा रहा हूँ, सब कुछ ठीक हो जाता। आज भी कर लीजिए एक फ़ोन कॉल, कौन रोकता है? प्रधानमंत्री जी हैं, सारा देश उनकी ओर देखता है कि वो तीनों ये काले कानून वापस करेंगे। जितना जल्दी करें देश वापस नॉर्मल होगा और दिल्ली को छावनी बनाने की कोई ज़रूरत नहीं होगी, इसकी किलेबंदी करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। इतना बड़ा देश, और ये तो बहुत अजीब बात है कि आप ये सोच कैसे रहे हैं कि अपने कैपिटल को, राजधानी को आप किला बनाकर रखेंगे। अजीब सोच है ये, तानाशाहों की सोच है।
एक आखिरी सवाल मैम, जिस तरीके से हम बात करें पूरा आंदोलन काफ़ी लंबे समय से चल रहा है और ऐसे में लोगों को भी काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। नेशनल हाईवे ब्लॉक है और साफ तौर पर छः तारीख को किसानों ने आर पार की लड़ाई एक बार फिर से चालू कर दी है। तमाम जो रोड है उनको ब्लॉक करेंगे, यानी कि पूरा चक्का जाम छः तारीख को करेंगे बारह बजे से लेकर तीन बजे तक। तो इसको किस तरीके से देखते हैं? लगातार एक तरफ देश के प्रधानमंत्री फोन कॉल की बात कर रहे हैं, कोई वार्ता ही नहीं हो रही, पर लोगों को काफ़ी परेशानी हो रही है और छः तारीख को दोबारा से चक्का जाम।
तो ये परेशानी क्यों हो रही है? और किसानों ने तो साफ तौर से कह दिया ना कि इतने बजे से इतने बजे तक, वो तो पूरे अनुशासन से कह रहे हैं। ये तो नहीं कह रहे हैं कि हम अनिश्चित काल के लिए, ये तो नहीं कह रहे हैं कि जैसे इंटरनेट सर्विसेज वो कर रहे हैं, उन्होंने ये तो नहीं कहा। टाइम दे दिया आपको, पहले से दे दिया है, बता दिया है, सरकार उनसे वार्ता करे, फोन करें और तीनों कानून वापस कर लें।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थी प्रदेश अध्यक्ष Kumari Selja, जो कि साफ तौर पर बीजेपी सरकार को चाहे बजट की बात करें या फिर किसान आंदोलन की बात करें, घेरती हुई नजर आई। राजा पटेल, दिल्ली, हरियाणा न्यूज।
तो हरियाणा न्यूज पर Kumari Selja ने कहा है कि बजट से हरियाणा को कुछ नहीं मिला। हरियाणा न्यूज से एक्सक्लूसिव बातचीत में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष Kumari Selja ने कहा है कि बजट से हरियाणा को कुछ भी नहीं मिला है, आपने किसानों को सही रास्ता नहीं दिखाया। केंद्र पर निशाना भी साधा है उन्होंने। तीन कृषि कानून के बहाने सरकार इन काले कानूनों को वापस ले। सरकार ने किसानों को दुश्मन मान लिया है, ये बात Kumari Selja ने हरियाणा न्यूज से बातचीत करने के दौरान कही। बड़ी खबर, इतिहास आपको कभी माफ नहीं करेगा। तो इस दौरान Kumari Selja ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। खास करके कल जो बजट आया उसको लेकर उन्होंने कहा कि हरियाणा के लिए इस बजट में कुछ भी नहीं मिला। इसके अलावा किसान आंदोलन के बहाने भी उन्होंने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। देश के किसानों को इज्जत दे सरकार, ये बात उन्होंने कही है। साथ ही उन्होंने कहा कि आपने किसानों को सही रास्ता नहीं दिखाया।
सरकार इन काले कानूनों को वापस ले। तो कृषि कानून के बहाने Kumari Selja ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। साथ ही बजट में हरियाणा को कुछ भी नहीं मिलने का आरोप भी केंद्र पर लगाया है, कुछ भी नहीं देने का आरोप लगाया है। हरियाणा न्यूज से एक्सक्लूसिव बातचीत में उन्होंने ये बातें कही।